लास्ट वीडियो में डिफ्रैक्शन की डेफिनेशन देखी थी और हम लोगों ने यह देखा था कि डिफ्रैक्शन होता कैसे है, कहां होता है, क्या उसके मैक्सिमा की कंडीशन है, क्या उसके मिनिमा की कंडीशन है। अब अपन लोग diffraction due to single slit का डेरिवेशन करने जा रहे हैं, सेंट्रल फ्रिंज के बारे में पता करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना डेरिवेशन। तो देखो भाई, सिंगल slit की बात हो रही है यहां पर डिफ्रैक्शन में, क्योंकि अपन यहां interference की तो बातें कर नहीं रहे, अपन बेंडिंग ऑफ लाइट की बातें कर रहे हैं। ये मेरे पास हो गया एक सोर्स, सोर्स के आगे एक slit. slit का काम क्या होता है? slit का काम होता है रे को लिमिट करना। भैया उतनी ही रे चाहिए ताकि हम आराम से चीजों को यहां पर देख पाएं। ज्यादा अगर अपन लोग यहां से रेज ले लेंगे तो होगा ये कि यहां पर इतना ज्यादा ओवरलैपिंग हो जाएगी कि क्लियरली हमको विजिबिलिटी नहीं रहेगी चीजों की, इसीलिए प्रिसाइज करने के लिए। अब ये जो रेज आ रही हैं, ये रेज जब यहां पर इंसिडेंट होंगी अपने कॉन्वेक्स लेंस के ऊपर, ये कॉन्वेक्स लेंस का फोकस यहां पर सोर्स पर रखा है, तो रेज हो जाएंगी पैरेलल। ये मैंने तुम्हें बताया था कि अपन पैरेलल रेज क्यों करते हैं। अपन पैरेलल रेज इसीलिए करते हैं क्योंकि हमें सोर्स को कहां पर रखना है, इंफिनिटी पर। अब इंफिनिटी पर रख तो पाएंगे नहीं, इसीलिए ये जुगाड़ लगाई अपन ने, और ये जुगाड़ की वजह से जो रेज आ रही हैं वो पैरेलल, तो हमें लगेगा कि वो तो इंफिनिटी से आ रही हैं, क्योंकि पैरेलल रेज कहां जाके मिलती हैं, इंफिनिटी पर मिलती हैं। तो सोर्स कहां पर चला गया आपका, इंफिनिटी पर चला गया। अब ये रेज जो हैं, इसीलिए फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन पढ़ रहे हैं अपन, ये रेज जाकर इंसिडेंट होंगी अपनी slit के ऊपर। जब ये slit के ऊपर जाकर इंसिडेंट होंगी तो हमारे पास सोर्स का ये जो वेव फ्रंट है, इस वेव फ्रंट का हर पॉइंट अपने आप में सोर्स की तरह काम करने लगेगा। जो विड्थ है हमारे पास slit की, वो विड्थ है ए, ठीक है। अब ये विड्थ हो गई हमारे पास slit की ए, और ये slit पर जैसे ही इंसिडेंट हुआ ये सारे पॉइंट अपने आप में सोर्स की तरह काम करेंगे। ये रे बैंड होंगी, मैंने कहा था इस डायरेक्शन में भी जा रहा है, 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 हर डायरेक्शन में रेज जा रही हैं। मगर इतनी सारी रेज लेंगे तो ये दो रेज में तो अपन को मम्मी पापा चाचा दादा दादी सब याद आ गए, अगर अपन सारी रेज ले डालेंगे तो क्या होने वाला है, बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। इसीलिए हमने सिर्फ और सिर्फ कुछ वो रेज ली जो आपस में पैरेलल हैं, और हर सोर्स की एक एक रे ले ली। एक तो पैरेलल वाली को पैरेलल जाने दो, ये सेंटर पे मिलेगी, तो यहां पर तो कोई पाथ डिफरेंस आया ही नहीं, सारी की सारी रेज सेंटर में पहुंच रही हैं, तो सेंटर में तो ब्राइट बनेगा ही बनेगा, मैक्सिमा बनेगा ही बनेगा। सेंटर की बातें अलग से करेंगे क्योंकि ये बहुत ज्यादा important है और exam पॉइंट ऑफ व्यू में मतलब आएगा ही आएगा, ऐसा है ये क्वेश्चन। अब यहां पर देखो क्या हुआ, जब ये रे यहां पर इंसिडेंट हुई तो ये रेज यहां से बैंड हो गई, अपन ने ले लिया थीटा एंगल पर ये बैंड हो गई, सारी की सारी रेज जो ली वो थीटा एंगल वाली ली ये।
अब ये रेज जाकर, क्योंकि पैरेलल रेज हैं तो ये मीट करेंगी फोकस पे, तो ये जाकर सारी की सारी रेज मीट कर रही हैं फोकस पर, और जहां हमारे पास फोकस था वहां पर अपन ने एक स्क्रीन बनाकर रख ली। ये हमारे पास एक स्क्रीन है, इस स्क्रीन के ऊपर ये सारी की सारी जो वेव्स हैं ये जाएंगी और वहां पर मीट करेंगी। और हम लोगों ने लास्ट क्लास में देखा था कि जब हमारा पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होगा तो इस पॉइंट पर हमको डार्क मिलेगा, और जब हमारा path difference two N mine plus one lambda by two होगा उस केस में यहां पर अपन को ब्राइट मिलेगा। अगर ऐसी कंडीशन है तो ये डायग्राम अब समझ में आ चुका है। हमने लास्ट क्लास में भी इस पर बात की थी, लास्ट वीडियो में भी इस पर बात की थी कि अगर मैं यहां पर देखूं तो ये रेस जा रही है वहां पर, मुझे चाहिए पाथ डिफरेंस, तो मैं सामने से यहां पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूं। यहां से लेके ये वाली रे जितना पाथ ट्रेवल कर रही है, ये वाली रे जितना पाथ ट्रेवल कर रही है, ये वाली रे जितना पाथ ट्रेवल कर रही है, ये लगभग लगभग सेम है। तो एक्स्ट्रा कितना चला, तो एक्स्ट्रा चला ये बी एन। ये हमारे पास है पाथ डिफरेंस। मैं फिर कहूंगा ये वीडियो आपके लिए ब्रेड एंड बटर हो जाएगा अगर लास्ट वीडियो एक बार अच्छे से देख लोगे। बहुत ज्यादा जरूरी है वो वीडियो देखना, क्योंकि उसमें मैंने ना तुम्हारे लिए हर चीज को इतना स्मूथ करने की कोशिश करी है कि ये वीडियो में अब तुम बोलोगे, अगर वो वीडियो देख चुके होगे तो बोल रहे होगे बाबा जी ये क्यों बोल रहे हो, हमें पता ही है। बहुत अच्छी बात है, अगर पता है तो बढ़िया तुम्हारा रिविजन हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, डायग्राम बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, ये मेरे पास पाथ डिफरेंस है। अब अपन को डेरिवेशन करना है, डेरिवेशन करने के लिए चाहिए बाबा जी की बूटी। तो यार देखो बूटी क्या बोलती है, बूटी ये कहती है कि आपको दो ट्रायंगल फाइंड आउट करने हैं जिससे आप थीटा निकाल सको। क्योंकि ये देखो गौर से यहां पर, अब कई लोगों को ये डाउट होगा कि ये वाला एंगल हमारे पास थीटा है, है तो ये वाला एंगल थीटा कैसे हो गया? आप ये जो एंगल ले रहे हो ये वाला एंगल, ये एंगल थीटा कैसे हो गया? तो देखो आप इसके लिए बहुत आराम से वापस अपन उसी डायग्राम में आ जाते हैं ताकि तुम्हें और क्लियरिटी से साथ चीजें दिखें। देखो यहां पर अगर ये थीटा है तो ये तो 90 डिग्री था, अगर ये 90 डिग्री है तो क्या ये आपके पास 90 माइनस थीटा हो जाएगा? बोलो हाँ, हो गया, हो गया थीटा। अगर 90 माइनस थीटा, तो इस केस में ये देखो, ये जो रे है और ये जो नॉर्मल है, इनके बीच का एंगल, ये वाला एंगल 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, उसमें से 90 माइनस थीटा चला गया तो ये वाला एंगल जो बचेगा वो कितना बचेगा? 90 में से 90 माइनस थीटा चला गया तो ये वाला एंगल आपके पास आ जाएगा थीटा। बस इसीलिए ये थीटा है। अब ये जुगाड़ अपन ने लगा ली। अब बूटी क्या बोल रही है, हमको थीटा के साथ डील करनी है। जब थीटा के साथ डील करनी है तो एक तो मेरे पास ये ट्रायंगल बनेगा थीटा के साथ, सामने है पाथ डिफरेंस, और एक ट्रायंगल मुझे ये बनाना है। देखो गौर से, इसमें भी मुझे थीटा मिल रहा है। सेंटर से ही क्यों ले रहा हूं? क्योंकि मुझे फायदा है उसको लेने में। सिंपल ट्रायंगल बन जाएगा, डेरिवेशन बहुत सिंपल हो जाएगा। स्क्रीन और slit के बीच की डिस्टेंस क्या है अपने पास? डी है। तो सबसे पहली बूटी बोल रही है दो ट्रायंगल ढूंढो जिनमें थीटा हो। अगर एंगल बहुत छोटा है तो साइन थीटा टेन थीटा को नियरली थीटा लिख सकते हैं और इन दोनों को आपस में इक्वेट कर दो, आपका डेरिवेशन खत्म हो जाएगा। सबसे पहला ये वाला ट्रायंगल लेना है अपन को, ये वाला ट्रायंगल, इस ट्रायंगल को ले लेते हैं। अगर ये ट्रायंगल लेते हैं ए बी एन, तो इस ट्रायंगल में आप देखो साइन थीटा एंगल के सामने वाली साइड होती है परपेंडिकुलर, तो ये हो गया थीटा के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर यानी डेल्टा, पाथ डिफरेंस यही तो था, अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये हो गया hypotenuse A B which is actually equal to A. तो आपके पास आ गया sine theta is equal to path difference upon A. जैसे ही साइन थीटा क्लियर हुआ अपने पास, अब अपने पास डेल्टा की वैल्यू आ गई ए साइन थीटा। याद रखना जब मैं यूज करूंगा मैं कोट करूंगा इस इक्वेशन को। तो एक इक्वेशन तो ये आ गई। क्या कहा था, कितने ट्राइंगल चाहिए? दो ट्राइंगल। एक तो ये मिल गया, दूसरा ट्राइंगल क्या है अपने पास थीटा के साथ, ये सेंटर वाला। इस ट्राइंगल में हमें देखो ये हाइपोटेन्यूज से कोई लेना देना नहीं है, नहीं है, मतलब ही नहीं है। हमें किससे लेना देना है? ये परपेंडिकुलर वाई से, और ये डिस्टेंस स्क्रीन और slit के बीच की डिस्टेंस डी से। तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस क्या होता है? Tan theta. पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, नहीं ऐसे ही था ना, हाँ। Tan theta is equals to OP upon CO. अगर ये हो गया तो ओपी क्या है? वाई। वो पोजीशन सेंटर से फ्रिंज की पोजीशन, ब्राइट बन रहा है कि डार्क बन रहा है, उसकी पोजीशन है, तो इसको अपन ने लिख दिया वाई। और ये जो डिस्टेंस है अपने पास ये हो गई डी। जैसे ही दो इक्वेशन आई, बूटी की स्टेप नंबर वन क्लियर, दोनों से थीटा निकाल दिया अपन ने। अब स्टेप नंबर टू, अगर थीटा स्मॉल हो तो दोनों को इक्वेट करो। तो हम बोल रहे हैं when angle is very small sine theta is equal to nearly equal to tan theta is equal to theta. मतलब इक्वेशन वन और टू को इक्वेट कर दो क्योंकि ये तो थीटा है। इसको मैं लगभग लगभग क्या लिख रहा हूं यहां पर, इस चीज को मैं मान रहा हूं थीटा, इसको भी मान, मान रहा हूं थीटा। क्यों मान रहा हूं? क्योंकि एंगल बहुत स्मॉल है। तो अगर इन दोनों को इक्वेट कर दें तो डेल्टा अपॉन ए और वाई अपॉन डी इक्वेट हो जाएंगे। अगर इक्वेट हो जाएंगे तो अपने पास पोजीशन आ गई फ्रिंज की डेल्टा डी बाय ए। क्या यह बिल्कुल interference जैसी है? जी हां, interference में हमारे पास स्मॉल ए की जगह पर होता था स्मॉल डी, वो होता था डिस्टेंस बिटवीन टू स्लिट्स, जो हमारे पास एस वन एस टू होती थी। यहां पर एक ही slit है, इसीलिए ये स्मॉल ए जो है ये विड्थ ऑफ the slit है, ए, दैट्स इट. बस अब आ गया डेल्टा। एक बार मैं इस पोजीशन पर पहुंच जाऊं मेरा काम खत्म। कैसे? फिर से बता रहा हूं, दो ट्राइंगल दोनों को इक्वेट कर दिया, वाई की वैल्यू आ गई डेल्टा डी बाय ए।
और जिसको ये दिक्कत हो रही है ना, तो भैया interference वाला याद है ना, बिल्कुल याद होगा, उसमें डी की जगह पर ए कर देना। क्या कर देना, डी की जगह पे ए, डायग्राम ये वाला बना देना, कहानी तुम्हारी हो जाएगी। चलो आ जाओ आगे। अब अपन लोग जो लास्ट वीडियो का यूज करेंगे, क्या करेंगे यूज, मैंने कहा था अगर डार्क फ्रिंज तब बनेगी जब अपन डेल्टा को लेंगे एन लैम्डा, और अगर किसी को याद नहीं है तो टेंशन बिल्कुल मत लो, interference का उल्टा, interference में एन लैम्डा पे ब्राइट बनता था, यहां एन लैम्डा पे डार्क बनेगा। तो अगर मैं डेल्टा, अब मेरे पास वाई की पोजीशन क्या आ गई, डेल्टा डी बाय ए, ये तो जनरल फॉर्मूला है। अगर मैं डार्क के लिए बात करूं तो पाथ डिफरेंस हो जाएगा मेरा N lambda, path difference N lambda हो गया तो पोजीशन ऑफ, कौन सी position, linear position, linear position of dark fringe N lambda D by A. खत्म, हटाओ बाल्टी, नल गए। एक बार ये आ गई, ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है तुमको ये सेंटर से ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन कौन सी होगी, ये लीनियर पोजीशन, तो इसको अपन बोलते हैं वाई। तो ये आ गया तुम्हारे पास कितना, N lambda D by A, बिल्कुल सेम interference जैसा चल रहा है, स्मॉल डी की जगह पर स्मॉल ए, और आपस में स्वैप कर दो डार्क और ब्राइट को। अब यहां पर आ जाओ, अगर अपन कंस्ट्रक्टिव की बात करें, ब्राइट फ्रिंज की बात करें, तो वहां पर अपने पास path difference two N plus one lambda by two है। लास्ट वीडियो में बताया था कि अपन प्लस क्यों ले रहे हैं, माइनस क्यों नहीं ले रहे हैं, क्योंकि एन की वैल्यू वन टू थ्री रखनी है। अगर अपन टू से स्टार्ट करेंगे, अगर टू एन माइनस वन रखोगे ना तो फर्स्ट मैक्सिमा के लिए एन की वैल्यू टू रखनी पड़ेगी, वो सेट नहीं होगा, इसीलिए अपन ने बना लिया two N plus one lambda by two. अब जैसे ही आपने बनाया तो लीनियर पोजीशन क्या आ गई आपके पास, लीनियर पोजीशन आ गई, इस डेल्टा की वैल्यू को रख दो इस फॉर्मूले में, तो two N plus one lambda by two D by A. अब जैसे ये लीनियर पोजीशन आ गई, दोनों की आ गई, इसमें रखोगे तो डार्क ब्राइट की आएगी, इसमें रखोगे तो डार्क की आएगी। अब मुझसे कहा गया फ्रिंज विड्थ निकालो, मतलब कि जो ब्राइट फ्रिंज बन रही है और डार्क फ्रिंज बन रही है उसकी विड्थ कितनी है। तो क्या करते हैं अपन, अगर सपोज करो यहां पर आपसे कहा गया कि ये आपके पास वाई एन वाली पोजीशन है, और अगर मैं यहां पर इसी चीज को ऐसे दिखाता हूं, यहां नीचे लेते हैं अपन, अगर मैं आपसे कहूं कि ये एनथ वाली पोजीशन है और ये आपके पास एन माइनस वन वाली पोजीशन है, तो जब आप इन दोनों पोजीशंस को माइनस कर दोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि ये वाली विड्थ कितनी है, इस कितने बड़े जोन में अपनी ब्राइट बन रही थी, कितने बड़े जोन में अपनी डार्क बन रही थी, आपको फ्रिंज की विड्थ मिल जाएगी। इसीलिए हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जो पोजीशन आई है अपने पास डार्क की, उसमें एक बार वाई एन और वाई एन माइनस वन वाली पोजीशन पर जो दो फ्रिंजेस बन रही हैं उनका डिफरेंस निकाल देंगे तो विड्थ आ जाएगी और वही कहलाएगी फ्रिंज विड्थ। एन की जगह पर एन रखा, N lambda D by A.
एन की जगह पे एन माइनस वन, तो ये आ जाएगा n minus one into lambda d by A. जब दोनों को माइनस कर देंगे, lambda d by A common, n से एन कट जाएगा, आंसर आ जाएगा वन, यानी लैम्डा डी बाई ए। ये आ गई आपके पास फ्रिंज विड्थ, किसकी? डार्क की, बिल्कुल सेम आ रही है, वहाँ स्मॉल डी था या स्मॉल ए है। अब आ जाएगा आपके पास कंस्ट्रक्टिव के केस में, मतलब ब्राइट फ्रिंज की फ्रिंज विड्थ कितनी होगी, उस केस में भी आप यही करोगे, n y n minus y n minus one, n की जगह पे एन रखोगे तो ये आ गया। अब एन की जगह पर एन माइनस वन रखो तो यहाँ पर एन माइनस वन रख दो एन की जगह पर, तो two into n minus one plus one lambda d by two A, lambda d by two A upon common ले लेते हैं यहाँ पे, तो जैसे ही lambda d by two A common आया, ये बचेगा टू एन प्लस वन, इसको ओपन कर दिया, ये हो गया टू एन माइनस टू और ये वाला वन प्लस वन। जब इसको ओपन करेंगे अपने पास तो ये solve करने पे two n plus one minus two n minus one, two n से two n cancel, minus minus plus one plus one two, two से टू कैंसिल, आंसर आ गया लैम्डा डी बाई ए। मतलब डार्क फ्रिंज और ब्राइट फ्रिंज इन दोनों की विड्थ जो है वो क्या आ गई, सेम। अब आप कहोगे यहाँ तक तो समझ में आ गया, आ गया ना। अब मैं उस पार्ट की तरफ लेके चल रहा हूँ जहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं और अपन फंसते भी हैं, और इतना आसान बनाने वाला हूँ उसको कि तुम्हें मजा आने वाला है। हम अब बात करेंगे एंगुलर पोजीशन की। किसकी बात करेंगे? Angular position. Angular position क्या होती है? ये अपने पास फ्रिंज है, ये अपने पास एक slit है। अब इस slit से ये हमारे पास रे गई यहाँ से। अब ये सेंटर से थीटा वन एंगल पर जब रेज गई तो यहाँ पर पहली बार मान लेते हैं मिनिमा बना, तो ये जो एंगल हॉरिजॉन्टल के साथ बन रहा है थीटा वन, ये कहलाएगा एंगुलर पोजीशन डार्क की, पहले डार्क की। अगर ब्राइट है तो पहले ब्राइट की। ये जो एंगल है this angle, अब मतलब मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि सेंटर से आपको सीधे सीधे ऊपर नहीं जाना है, यहाँ slit से कितने एंगल पर चलें हॉरिजॉन्टल से ताकि अपन फर्स्ट वाले पे पहुँच जाएँ, कितने एंगल पर चलें ताकि सेकंड वाले पे पहुँच जाएँ, कितने एंगल पर चलें ताकि थर्ड वाले पे पहुँच जाएँ। और ये जो एंगल है इसी को बोलते हैं एंगुलर पोजीशन। पहले वाले के लिए जो एंगल होगा अपने पास वो पहले वाले की एंगुलर पोजीशन, दूसरे वाले के लिए जो एंगल होगा हॉरिजॉन्टल के साथ वो दूसरे वाले की एंगुलर पोजीशन, और इन दोनों के बीच में जो दो भी कॉन्जिक्यूटिव हैं उनके बीच में जो आपका एंगल बन रहा है उसे अपन बोलेंगे एंगुलर विड्थ। पहले अपन बोल रहे थे लीनियर विड्थ, अब बोलेंगे अपन उसको एंगुलर विड्थ। तो भाई कुछ नहीं करना, इक्वेशन वन मैंने कहा था तुमसे, delta is equal to A sine theta, तुम्हें याद नहीं आ रहा होगा, अपन डिजिटल board का पूरा फायदा उठाएँगे, भरपूर फायदा उठाएँगे। और ये अपने पास पहली वाली इक्वेशन थी, क्या था, sine theta is equal to delta by A, तो delta is equal to A sine theta. और बस अब ये जो थीटा था ना, ये थीटा, ये थीटा ही आपकी एंगुलर पोजीशन है। अब इसका यूज करते हैं अपन, और यहाँ पर पहली इक्वेशन से delta is equal to A sine theta, theta is equal to delta by A. अगर साइन थीटा बहुत छोटा है तो थीटा लिख सकते हैं, और आपकी एंगुलर पोजीशन का जनरल फॉर्मूला आ गया डेल्टा अपॉन ए।
अब जिसको ये दिक्कत हो उसके लिए बूटी ये है कि जितने भी लीनियर वाले फॉर्मूले थे सब में से कैपिटल डी को गायब कर दो, आपका एंगुलर बन जाएगा। वहां पर फॉर्मूला आ रहा था delta capital D by A, उस कैपिटल डी को गायब कर दो, जैसे ही गायब करोगे आपके पास एंगुलर पोजीशन आ जाएगी डेल्टा बाय ए। और ये याद रखना कि यहां साइन थीटा को नियरली थीटा रखा है, मतलब थीटा की वैल्यू जब बहुत कम है तभी ये फॉर्मूला वैलिड है, अदरवाइज साइन थीटा ही लिखना पड़ेगा आपको, वहां से थीटा निकालना पड़ेगा। एक न्यूमेरिकल बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। अब ये आ गया अपने पास, तो remove D from linear position and you will get the angular position. बस कहानी खत्म, यही बूटी है बाबा की। अब डेल्टा अपॉन ए, अगर आपके पास डार्क फ्रिंज है एन लैम्डा रख दो, एन लैम्डा बाय ए। अगर आपके पास ब्राइट फ्रिंज है तो delta two n plus one lambda by two यहां रख दो, तो आ जाएगा आपके पास two n plus one lambda by two A. वहां पर लीनियर में यहां पर बस डी आ रहा था लिखा हुआ, अब यहां पर डी नहीं आ रहा है, एंगुलर पोजीशन है, मतलब एंगल पता चल रहा है अपन को। और कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव अगर अपन ले लें उनके बीच का डिफरेंस, तो अपन को मिल जाएगा एंगुलर विड्थ, मतलब कि theta n minus theta n minus one, theta n और ये हो गया थीटा एन माइनस वन, इनके बीच में जो गैप आएगा वो ही है हमारे पास एंगुलर विड्थ। माइनस कर दो, इसमें एक बार एन रख दो, एक बार एन माइनस वन रख दो, फॉर्मूला आ गया एंगुलर विड्थ का लैम्डा अपॉन ए। और ये जो फॉर्मूला अपने पास आया है लैम्डा अपॉन ए, इसमें देखो वहां पर आ रहा था लैम्डा डी अपॉन ए। तुमको लग रहा होगा बार बार बाबा जी कोट कर रहे हैं, गलती होती ही है, इसीलिए इसको उसी से याद रखो। लीनियर वाले का डी गायब कर दो, एंगुलर वाला बन जाएगा। अगर एंगुलर विड्थ निकालनी है अपन को ब्राइट की, तो theta n minus theta n minus one, एक बार यहां पर एन रख दो, एक बार यहां पर एन माइनस वन रख दो, solve कर दो, अगेन लैम्डा बाय ए, ये आपके पास आ गई एंगुलर पोजीशन किसकी, ब्राइट की, डार्क की। एंगुलर विड्थ भी आ गई ब्राइट की, डार्क की, lambda by A, lambda by A. बिल्कुल भूलने की गलती मत करना। अभी कहानी बाकी है, एक ही वीडियो में तुम्हें डिफ्रैक्शन पूरा चाहिए, तो इसीलिए सुनते जाओ अच्छे से और बता देना कि बाबा जी एक वीडियो में आया तो मजा आया कि नहीं आया, नहीं तो मैं इसको तोड़ दूंगा अगली बार, ठीक है। अब देखो जरा, यहां पर मेरे से पूछा जाएगा सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, तो देखो यार सेंट्रल वाले, ये जो लाइट सीधे आ रही थी ना, वो सीधे तो आएगी ही आएगी, मगर ये जो अपने पास सेंट्रल में ब्राइट बन रहा है, एक्चुअली में वो दोनों साइड पे जो पहला डार्क होगा उसके बीच में बनेगा। भाई सेंट्रल में तो लाइट जा रही है, डिफ्रैक्शन के साथ बेंड होगी ना, मगर बीच में जाना थोड़ी ना छोड़ेगी, तो बीच में तो ब्राइट बन रहा था, तो ये इतनी तो लाइट आ गई इस जोन में। इसके बाद सेंट्रल वाला कहां तक बनता रहेगा, ये सेंटर है, पहली बार डार्क बना इधर, पहली बार डार्क बना इधर, इन दोनों के बीच में कौन है, सेंट्रल मैक्सिमा। तो भैया जो सेंट्रल मैक्सिमा होता है वो ऊपर साइड भी वाई वन डिस्टेंस तक, मतलब पहले मिनिमा की डिस्टेंस, नीचे भी पहले मिनिमा की डिस्टेंस, इनके बीच में जो बनेगा वो बनेगा सेंट्रल ब्राइट। और अगर आप देखो तो यहां पर विड्थ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा आ गई टू वाई वन। अगर आपसे exam में ऐसे पूछा जाए distance between both sides forming first डार्क के बीच का निकालो, then it will be central maxima की विड्थ निकालनी है, क्योंकि दोनों साइड डार्क जो बन रहा है उसके बीच में जो आपके पास बन रहा है वो ब्राइट ही बन रहा है। तो टू वाई वन, अब y की वैल्यू क्या थी अपने पास डार्क के लिए, तो ये देखो डार्क के लिए अपने पास y की पोजीशन थी n lambda d by a, n की वैल्यू को रख दो वन, तो आपके पास क्या आ जाएगा लैम्डा d बाई ए, क्योंकि फर्स्ट में, फर्स्ट में मिनिमा है, जैसे ही रखोगे तो ये आ जाएगा two lambda d by a, आ गया। अब देखो एंगुलर विड्थ ऑफ सेंट्रल, अब अगर एंगुलर विड्थ निकालें, ये तो लीनियर थी, मैंने तुमसे क्या कहा था एंगुलर पे जाना है तो कैपिटल डी को गायब कर दो, तो ये हो जाएगा टू लैम्डा बाई ए, मगर यहां पे दिखाओगे कैसे, आता exam में सेंट्रल है, तो ये देखो पहले वाले के लिए ये हो गई अपने पास पोजीशन थीटा वन, इस साइड भी पहले वाले के लिए थीटा वन, तो एक बार इसको एक्स्ट्रापोलेट करके देखो, ये पूरा एंगल आएगा अपने पास angular width of what, central, यहां से ये थीटा वन, यहां से ये थीटा वन, तो अपने पास एंगुलर पोजीशन, एंगुलर विड्थ क्या आ गई सेंट्रल की, टू थीटा वन, और थीटा वन की वैल्यू क्या होगी, तो अभी अपन ने देखो ये निकाला था डार्क के केस में एंगुलर पोजीशन होती है n lambda by a, n की वैल्यू वन यानी लैम्डा बाय ए, तो ये आ गया two lambda by a, two इसीलिए क्योंकि यहाँ टू पहले से था, और थीटा वन की वैल्यू आ गई लैम्डा बाय ए। यहां पर मैंने तुम्हारे सेंट्रल की कहानी को भी खत-, कर दिया खत्म, ठीक है। अब बिल्कुल अंतिम पग की तरफ है, बिल्कुल एनर्जी बना के रखो, तुमने बहुत अच्छे से वीडियो देखा है। चलो अब देखो, अब अगर अपन कहें कि इंटेंसिटी पैटर्न बना और ये interference के साथ कंपैरिजन होता ही है, तो आपके पास इंटेंसिटी वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ अगर आप बनाओगे, या तो एंगुलर पोजीशन ले लो या लीनियर पोजीशन ले लो, तो सेंट्रल वाले, सेंट्रल वाला जो बन रहा है, सेंट्रल वाला बन रहा है दोनों साइड के मिनिमा के बीच में, तो पहला मिनिमा बनता है लैम्डा बाई डी पे, लैम्डा बाई ए पे, ठीक है, इस साइड भी लैम्डा बाई ए पे बनेगा, ठीक, ये अपने पास इंटेंसिटी ज्यादा। फिर लास्ट वीडियो में बताया था जैसे जैसे अपन दूर जाते हैं slit को डिवाइड करना पड़ता है, तो डिफ्रैक्शन में सेंट्रल वाले की विड्थ डबल, और जैसे जैसे आप दूर जाओगे आपकी इंटेंसिटी कम होती चली जाएगी और कम होती चली जाएगी और कम होती चली जाएगी। And this is the graph. बाकी सबकी विड्थ उतनी है, lambda by a angular width, मगर सिर्फ इस केस में सेंट्रल के केस में विड्थ क्या हो गई, डबल, तो इंटेंसिटी भी डबल और विड्थ भी डबल। ये आपके पास आ गया इंटेंसिटी वर्सेस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ। बहुत शानदार, बहुत सिंपल, अच्छे तरीके से इसको दिमाग में बैठा लो। तो मुझे लगता है डिफ्रैक्शन की पूरी कहानी अपन ने खत्म कर दी। डिफ्रैक्शन में अपन लोगों ने आराम से सीखा इंटेंसिटी पैटर्न, हमने एंगुलर पोजीशन सीखी, हम लोगों ने एंगुलर विड्थ निकालना सीखी, सेंट्रल सीखा, उसके बाद लीनियर पोजीशन निकालना सीखी, लीनियर पोजीशन के बाद पोजीशन जनरल फार्मूला निकाला हमने डेरिवेशन करके, और हमने डायग्राम को भी अच्छे से समझा कि क्या बारीकियां हैं, क्या हमें यहाँ पे लिखना है, slit लिखना है, स्क्रीन लिखना है, सोर्स लिखना है, लेंस लिखना है, slit की विड्थ लिखनी है, distance between slit and screen capital D भी लिखना है। तो ये सारी चीजें हमने इस वीडियो में सीखी।
शॉर्ट स्वीट। इसके अलावा थ्योरी वाइज डिफ्रैक्शन में कोई अगर तुम्हें कुछ और पढ़ा दे तो बता देना बाबा जी को, क्योंकि कोई कुछ और पढ़ा नहीं पाएगा। तो इसी तरह से अपना प्यार बना के रखो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो। डिफ्रैक्शन को और आसान बनाएंगे कुछ न्यूमेरिकल करके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यूमेरिकल के साथ। तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय।